तो तो चलिए आज हम एक नई सीट हमारा प्रैक्टिकल सेशन के अंदर एक नई सीट लेकर त्यार हुए इसका दोनाव है मर्केटर प्रोजेक्शन इसके बारे में इसका स्क्राइब क्या होती है यह कैसे बनती है चलिए आज इसको जाणने की कौसिश करते हैं एक्चुलिव अंदर एक रस द्लाइन होती है जिसको लॉक्सो ड्रंब वहोते हैं इसका मतला होता है तो सबसे नियरेस्ट या और स्वह सबसे जो ऑनियर्ष्ट ऑभ और His Road है मोर्केटर प्रोजेक्शन के दुआै लेते हैं मर्केटर को दो रहेगा वह है कि एक मर्केटर प्रोजेक्शन की रजना कीजिए या 8 जो इसका सो फिर्टी क्रोड और इसका दो इंकर नहीं पास है तो यानिकि इंटर्वल का मतलब लाइन हम ड्रो करने वाले उसके इंटर्वल कितने का रहेगा वो रहेगा तो सब्सक्राइब करना है और कैलकुलेट करना है और इसको कैलकुलेट करने के लिए करने बेदे और को रहेगा बिया यह स्केल हमारे पास थाइंक इसको हम और priority इसको में सेंटी में héस速ं को हुआ सख्यान ने रहें तो हम इसन यह अपर स्क्राइब का संटी मिइट वेहे है वो इसकल रहे सेटि क्रोली आपना में तो इसको हम इसे दिवाइड करते हैं तो हमारे पास 2.1 cm जो है यह एक रीडियस आजाता है 2.1 cm radius यहाँ पर हमारे पास लिए है cm के अंदर में लेंगे तो सब्से पहले हम ने इसका केल्कुलेट कर लिया radius radius calculate करने के बाद में हम क्या करेंगे हम निकालेंगे length of equator सबसे पहले हम जाना है कि कैसे कि करना है तो इसमें क्या गया गिवन प्रिवन जो आरफ है तो रियल में हमारा रिजरा इस है उसको इसमें देगे तो इस परकार से यह दिया गया इंटू में तो हमारा यह आजाए डिडूस आर्थ रीडियेस उसके बाद में लेखा रहे हैं लेंट ऑफ एक्वेटर के लिए फार्मॉल है जिसको बहुत है टू पाई टू पाई आर्थ इसी भी हमारा या दिया गया है टू पाई वीस आर्थ इसको बाइस बटे साथ रिडू आर्थ जो हमारा दियार दे आया दिया अतना यारमिलेना है तो यहां इसको कैसे कालेक्श रेट करेंगे टू पाई क्वाउइट वीस परकार से जब इसको धर टू करेंगे जानि के बाईस पर साथ को भी लिख सकते हैं ग्यांकि यह आर्ट पाई की विल्यू है तो यानिके जो एक्वेटर जो लाइन लगेगे उसकी जो लेंथ होगी हमारी वह कितनी होगे वह हमारी रहेगे थर्टीन पॉइंट तू सेंटी मीटर बागी अदर जो पैलल और जो लॉंग इट्वूट्स है वह हम अलग कैल्कुलेट करेंगे है अब देखिए इनके बीच का डिस्टेंस हम कैसे को कैल्कुलेट करेंगे इसको कैल्कुलेट कर सकते हैं इसको कैल्कुलेट करने के लिए हम ही जागरना है तो हमारे पास सबसे पहले हम देगे डैन्थ ओप एक्वेटर लैंथ ओप एक्वेटर यांदि के हमारे जिसे के 13.2 इंट्व में कितना डिग्री का इंट्रवल है इंट्रवल हमने देखा ता 20 डिग्री का है तो 20 डिग्री और डिवाइड करेंगे इसको 360 से तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास में जो डैंक आए वो हमारे पास में आज आएए के 0.13 0.73 cm यह इसको भी से डिवाइट करेंगे तो यह मारे पास आजेंगी 0.73 cm यानि के 8 cm से कम यानि के जो अमारी यह आज लाइन लगेगी जीख है वैंगी ड्राग एक्वेटर इंटो इफ्रेंट पार्ट बाइट इस डिस्टेंस 0.7 cm से ब्राबर या स्केल से हम चाहिए 0.73 cm का डिस्टेंस लेंगे और इसको हम 20 लिग्री पे हमारा अजिस्टे की यह है तो हम कितने इसके अंदर जी करेंगे इसके लिए हम देखते हैं तो सबसे पहले हमिन क्या करना है इसको कैसी टॉस्टेट करना है तो सबसे पहले हम चाहिए लाइन और थाटीन पॉइंटर इंट्वार्ट अब यहां पर यहां तो एटीन पार्ट्स के अंदर ही जो डिवाइड करेंगे क्योंकि देरा थोटल त्री अंडर्ड शिक्स्टी लोगिटूर्स और इंटर्वाल हमारा कितना है तो इस परकार से अब यह कितने हैं हमारे पास में यह मारे पास में आजेए कि लागवर तो है अधिन जदिकी एटीन हमारे पास में जो है आएगी इस यानिके यह वर वन डिग्री पर रखते हैं तो थरी शिक्स्टी रखेंगे ठीक है हमारे पास से हैं तो इतना डीगिरी पर हमें रखना है तो जीतना दिग्री केक Gleiche क्गे muima यह यहानी देन रखनी है लHD किस बिखेंटाट सेवन ऐने हैं उर्टी इक ना आश्यक्न से दिस्टैंस में और चीगर Martinez काना हम सवायında तो यह यह जो लाइन रहेगी हमारी सारी क्या रहेगी हमारी चाहिए लॉगीटूटवाइगी ज़सको हम बोलते हैं इस परकार से हम इस पर लगा लेगे ये लाइन है यह वाली लगानी है इसको हम कैसे करेंगे इसको कैल्कुलेट करने के लिए हमारे पास जा रहेगा यह वाली लगे यानि कि दे संतर रहे हैं तो इसलिए हमें जाए पड़े रहे हैं इसलिए हमें जाकरना पड़े रहा जिरो जिरो डिगरी कि यह पर लेके जाते हैं तो जो नाइंटी तक हमारी पास है यानि के नाइंटी डिग्री नोड तक है जादा वह जाएगी नहीं तो हमें क्या करना है फोर लाइन उपड लेगेगी और यह जो लाइन लगेगी वह किस दिस्टेंस की साफ से लेगी इसकी लिए एक फार्मुला है जो मर्केटर ने आपे ब तो हमारे पास इंटरवाल आजर से 20 डिवाइड बाए तरी शिक्स्टीन तो यह लाइन है तो लॉगिट्टूट्स लाइन लाइन लगेगी अब हमें लैटिट्टूट्स लाइन कैसे ड्रोव करने है इसके लिए हम चाहते हैं यह जो फॉर्मूला है इसकी हिसाब से वह बाक सब्सक्राइब का रेडिएस जो सबसे पहले हमने कैल्कुलेट किया था तो यह लाइन लगेगी इसको मल्टिप्लाई करेंगे जिरो पॉइंट से यह लाइन लगेगी 1.6 cm की इसी फरकास से सिक्स्टी पे हम लगाएं तो यह मरी रहेंगे तो पॉइंट सेवन सिक्स्टी और एटी पे लगाएं तो हमारी 5.1 cm की तो इस फॉर्मूले के तहाथ हमें अधर जो लाइन है वो ड्रो करनी है तो चलिए शुरुआत करते हैं इस प्रोजेक्शन को बनाने की कैसे हमें इसको करना है यहां प्रेंग मैंने यह सीट लिए आ आपको बताई थे कितने बताई थे 13.2 cm अब यह लाइन लेने के बाद में आपको बताया था कि इस लाइन को हमने 18 पार्स के अंदर डिवाइड करना है किसी साब से 0.73 cm लेकर ठीक है यह भी हमने लाइन लगा दिए अब लोगे अब हमें लेना लैटिटिव्स तो तो यहां से हमीं चाहा करना है 0.5 cm की लाइन एक नीचे इसको पहले कट करेंगे यहां पर भी और इधर में फिर दूसरा तो हमारा रहेगा 1.6 यह देखिए 1.6 हमें यहीं से मजर करनी है यहां से उपर 1.6 जाता काता है इधर में इधर में और इसी प्रकार से यहां और यह में फिर हमारा रहेगा 2.7 यहीं रखना है 2.7 इसी प्रकार से यहां और लास्ट वाली जो यानिकी इक लाइगी यहीं रखना है 5.1 cm 5.1 cm 5.1 cm 5.1 और 5.1 यह जब हमारा इस प्रकार से रहेगा फिर हम इनको स्केर की हैं इनको आप पसमें एक दूसरे से जोर करवाएंगे इसको ड्रोग करेंगे यह बाकिए अधर हमारी चाह रहेगी लैटिक्यूट्स लाइन रहेगी इस परकाफ से हमारी यह जो प्रोजेक्शन है वह बनकर रैडी हो जागी यह बाक्षी कि जो लाइन है और जितनी भी हमारी जो लाइन है वह हम इसके ओपर एटीन लाइन है वह सब्सक्राइब देख सब्सक्राइब कर जैसे लिए करफ्टीक्रीक्राइब करेंब एकर रहे जो जुता है यह द्यों सक्कूट्स को प्रोजेक्शन हो जीनिस पय的是 u लेंट विए ज़ी बदा रहें कि सभी जो एक्वेटर बराबर में हमारी तो पैवलर लाइन व्यांद में लेंग से इसके अंदर सभी बता रहें कि सभी मेरिडियंस के बीज का जो लैंथ और बट यह पास में इनके बीज की दूरी है वो कम रहती है इसी परकार से आप लोगों ने देखा होगा कि हमारा जो ग्रीन लेंड को जब हम मैप के उपर देखते हैं तो मैप के उपर वो काफी बड़ा दिखाया जाता है लेकिन एक्चुल के अंदर जब आप गलोब पे लेखते हैं तो उसका साइस काफी चोटा इतना बड़ा नहीं है तो यह मर्केटर प्रोजेक्शन पर बनाता है तो उपर की हमारी जो अक्षांस रेखा है उनके बीच का डिस्टेश ज्यादा होने की वज़े से उन एडिया को भी या उन देशों को भी हमें बड़ा दिखाना पड़ता है इसका जो सही है जैसे जैसे यह लोग की तरफ बड़ता जाता है तो उसमें थोड़ा डिस्टोर्शन आ जाता है और इसी प्रकाफ से यहां में दे सकते हैं कि और एक्जांपल थर्टी डिग्री पैरलल की जो टाइम है वह वान पॉइंट सिक्स पोर टाइम लोंगर देन दा पॉर्सकोंडिंग पैरलन ऑंदा ग्लोग के अग्जांस रिखाएं इनके 20 का डिस्टेंस थोड़ा बढ़ जाता है इस तो अग्याइब अधिट्री डिस्टोर्शन टेफ प्लेस्ट आप जाते हैं नौर्थ और साउथ की पोल्स एरिया तो मेंटें एकिन उता साइज है या इसके थोड़ा इस्टोर्शन आ जाता है त आप देगमेल नेंगे डिस्टोर्शन आप जाता है जाते हैं जाते हैं फूल इस तो जाता है सम्क्रियू या जाती तो आप जाता है या कैसे इसको draw कर सकते हैं तो ये था हमारा marketer projection थैंक यू